हेलो स्टूडेंट, excellent exam में मैं विवेक आपका फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लेकर आए हुए हैं क्लास ट्वेल्थ अर्थशास्त्र में मॉडल पेपर 2021 का, वो भी दोस्तों pdf के साथ आपको मिल जाएगा। यानी कि पढ़ाने के बाद आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका हम pdf का लिंक दे देंगे, वहां से आप लोग डाउनलोड करके इस पूरे मॉडल पेपर को आप पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं, सोल्यूशन कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों जितने स्टूडेंट क्लास में आ चुके हैं फटाफट इस क्लास को आप लोग लाइक और शेयर जरूर करें। कोई प्रॉब्लम होती है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, कोशिश करेंगे कि आपकी समस्या को दूर किया जा सके। या फिर दोस्तों आप हमें whatsapp नंबर पर भी आप जुड़ सकते हैं हमसे, नंबर है नोट कर लीजिएगा कि nine four five one zero nine four three five six, ये मेरा whatsapp नंबर है। बोर्ड से रिलेटेड कोई भी समस्या होती है तो आप हमें whatsapp करके पूछ सकते हैं। ठीक है, या फिर दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया गया, वहाँ से भी आप लोग हमें फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पर भी टाइम टू टाइम जो भी मैटर रहती है उसको भी उस पर साथ में हम अपडेट करते रहते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं दोस्तों कि किस तरीके से आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि मॉडल पेपर यूपी बोर्ड 2021 समय आपको तीन घंटे पंद्रह मिनट का मिलेगा। पूर्णांक जो रहने वाला है दोस्तों सौ अंक का रहेगा। तो सबसे पहले बात करें दोस्तों तो इसमें कुछ नोट पॉइंट दिया, पहले उसको हम लोग बता देते हैं। यहाँ निर्देश आपको दिया गया है कि प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित यहाँ पर किया गया है। नोट ये कहता है कि पहला पॉइंट कहता है सभी प्रश्न अनिवार्य है। सेकेंड आपसे कहता है कि प्रश्न संख्या एक से दस तक बहुविकल्पीय है। ठीक है, प्रश्न संख्या एक से दस तक बहुविकल्पीय जिनका केवल सही उत्तर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखना है। प्रश्न संख्या ग्यारह से अठारह तक लघु उत्तरीय है जिनका उत्तर प्रत्येक लगभग पचास शब्दों में। प्रश्न संख्या चौबीस से उन्नीस से चौबीस तक लघु उत्तरीय प्रश्न जिसका प्रत्येक उत्तर लगभग डेढ़ सौ शब्दों में। और प्रश्न संख्या पच्चीस से सत्ताईस तक विस्तृत है जिनका प्रत्येक उत्तर लगभग आपको तीन सौ शब्दों में लिखना होता है। ठीक है, अब बात करते हैं तीसरा पॉइंट इसमें दे रखा है दोस्तों आपको कि प्रत्येक प्रश्न पत्र प्रत्येक प्रश्न के लिए निर्धारित अंक उनके सम्मुख दिया गया है। अब बात करते हैं दोस्तों तो यहाँ सबसे पहले आपका शुरू हो जाता है बहुविकल्पी। बहुविकल्पी में दस क्वेश्चन आपके बहुविकल्पी के रहेंगे, उसके बाद फिर आपके अति लघु, फिर उसके बाद दीर्घ के आएंगे। ठीक है, तो दोस्तों बात करते हैं तो यहाँ पर कहा गया है कि सही विकल्प चुनकर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखना है। यानी कि यहाँ पर कहा गया है कि व्यष्टि अर्थशास्त्र में सम्मिलित होती है क्या, आपको चार ऑप्शन मिलेगा, एक उपभोक्ता, एक फर्म, व्यक्तिगत मूल्य निर्धारण, ये सभी। तो अगर राइट आंसर आपको पता तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। फिलहाल हम इस समय आपको इसकी मॉडल पेपर डिस्कस करेंगे। सेकंड क्वेश्चन आपको दिया हुआ कि समरूप वस्तु किस बाजार की विशेषता है, एकाधिकार की है, पूर्ण प्रतियोगिता, पूर्ण प्रतियोगिता की है, अपूर्ण प्रतियोगिता की, अल्पाधिकार की है। ठीक है, इसके बाद तीसरा क्वेश्चन आपका आ जाता है कि एक राष्ट्र एक कर एक बाजार से संबंधित अप्रत्यक्ष कर है, वैट है, जीएसटी है, बिक्री कर है या मनोरंजन है। बताइएगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। बाकी नेक्स्ट टास्क इसका हम सोल्यूशन भी लेकर साथ में आएंगे। औसत लागत वक्र का आकार होता है, औसत लागत वक्र का आकार होता है, वी आकार का होता है, यू आकार का होता है, क्षैतिज सरल रेखा होता है, ऊर्ध्व रेखा होता है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन आप सभी जानते भी होंगे, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन की बात करते हैं, पांचवा आपसे आ जाता है कि सीमांत उपयोगिता के शून्य होने पर कुल उपयोगिता क्या होती है, घटती है, बढ़ती है, अधिकतम होती है, न्यूनतम होती है। और छठा इसमें कहता है कि बाजार संतुल संतुलन है, बाजार के मार्ग या बाजार मार्ग लेस देन बाजार, यहाँ पर बाजार मार्ग बराबर बाजार पूर्ति, बाजार मार्ग नॉट इक्वल टू बाजार पूर्ति। तो आप हमें इसको भी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, आंसर अगर पता है तो। अगला क्वेश्चन है कि मुद्रा को प्राथमिक कार्य है, विनिमय का माध्यम, मूल्य का संचयन, निर्णय का वाहक, मूल्य का हस्तांतरण। जरूर हमें बताइएगा। आठवां क्वेश्चन दोस्तों आपका आ जाता है यहाँ से कि प्रभावी मार्ग की कल्पना किसने दी थी, एडम स्मिथ ने, मार्शल ने, जेबीसी ने, प्रोफेसर किन्स ने। और नौवां क्वेश्चन है आपसे कि भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना हुई थी, तो ये आप सभी को पता होना चाहिए कि भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना किसमें हुई थी, सन 1935, 1955, उन्नीस सौ उनचास, 1960 में, ठीक है। तो बात करते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपका आ जाता है क्वेश्चन नंबर 10 है कि सामान्यतः एक वस्तु का मार्ग मार्ग वक्र होता है एक्स अक्ष के समानांतर, वाई अक्ष के समानांतर। दोस्तों यहाँ पर और इसके बाद ग ऑप्शन यहाँ दिया गया है कि बाएं से दाएं नीचे की ओर गिरता है या बाएं से दाएं ऊपर की ओर उठता है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ से शुरू हो जाता है क्वेश्चन नंबर 11 से आपका अति लघु उत्तरीय प्रश्न, और इसके लिए बोर्ड द्वारा 3 अंक निर्धारित किया गया, यानी कि यहाँ से आप बहुत ही अच्छा नंबर ला सकते हैं अगर थोड़ा सा प्रिपरेशन आप करते हैं तो। ग्यारहवां क्वेश्चन आपसे पूछा कि व्यक्ति अर्थशास्त्र क्या है, व्यष्टि अर्थशास्त्र क्या है। बारहवां क्वेश्चन है भुगतान संतुलन की परिभाषा आपको देना है। तेरहवां क्वेश्चन है मांग का नियम परिभाषित कीजिए। और चौदह नंबर क्वेश्चन है कीमत रेखा किसे कहते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि अनधिमान या तटस्थता वक्र क्या है, इसके बारे में आपको बताना है। और सोलहवां क्वेश्चन है औसत लागत किसे कहते हैं। सत्रहवां आपका सकल घरेलू उत्पाद से आप क्या समझते हैं। अठारहवां है बजट का अर्थ लिखिए, ठीक है। तो अगर इतना क्वेश्चन आप कर देते हो तो फटाफट तो ये तीन तीन अंक का यहाँ पर हो जाएगा। टोटल बात करें तो दोस्तों यहाँ से one two three four five six seven eight, eight question दोस्तों यहाँ से आपको मिल जाता है अति लघु उत्तरीय प्रश्न से। अगर आठों करते हैं तो आपको यहाँ से तीन तीन प्रत्येक अंक आठ त्रिका चौबीस अंक यहाँ से मिल जाएंगे। इसके बाद बात करें दोस्तों अब, अब, अब आपका शुरू हो जाता है दोस्तों यहाँ से लघु उत्तरीय प्रश्न, जो कि आपको board exam में छः अंक में पूछा जाएगा। और इसमें अगर दोस्तों बात करें तो इसमें टोटल छः क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो बात करते हैं पहला क्वेश्चन क्या है आपका भाई, नोट करते चलिएगा साथ में, या फिर आप स्क्रीनशॉट भी कर सकते हैं। व्यष्टि अर्थशास्त्र तथा समष्टि अर्थशास्त्र में अंतर बताइए, और व्यष्टि अर्थशास्त्र और समष्टि अर्थशास्त्र क्या था इसे बहुत ही अच्छे से पढ़िए, क्योंकि इस ये बहुविकल्पी में आया था, अति में भी आया, और यहाँ आप देख सकते हैं लघु में इसके अंतर्गत पूछा जा रहा है। इसके बाद दोस्तों है कि पूर्ण प्रतियोगिता की विशेषताएं बताइए, संक्षेप में लिखिए इसको।
सकल निवेश तथा शुद्ध निवेश में भेद करो, ये भी आपको बताना है। बाईसवां नंबर क्वेश्चन है कि एक विकासशील देश में राजकोषीय नीति की भूमिका की व्याख्या कीजिए। तेईसवां क्वेश्चन है आपकी कि वस्तु विनिमय प्रणाली क्या है, इसकी कमियों को समझाइए। चौबीस नंबर का क्वेश्चन है कि व्यावसायिक बैंकों के कार्यों को संक्षेप में लिखो, ये आपको कहा गया इसमें, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि विस्तृत उत्तरी प्रश्न अब आपका शुरू हो जाता है और इसे 25 से लेकर के उनतीस, सॉरी 25 से लेकर 27 तक आपके ये विस्तृत क्वेश्चन है और इसे आपको 300 शब्दों में लिखना होता है, जैसा कि नोटिफिकेशन निर्देश में मैंने आपको बताया, ठीक है। पच्चीसवां नंबर क्वेश्चन है कि मौका की मूल्य सापेक्षता या जिसे हम कीमत लोच भी कहते हैं से क्या तात्पर्य, मांग की कीमत लोच मापने की किसी एक विधि का वर्णन करो। इसके लिए आपको पाँच पाँच दस अंक यहाँ पर निर्धारित किया गया है। या फिर आपसे अथवा करके दिया है कि राष्ट्रीय आय को परिभाषित कीजिए, राष्ट्रीय आय की गणना करने की विभिन्न विधियाँ कौन सी हैं, किसी एक का आपको वर्णन करना है, ये आपको दस है। यानी कि पच्चीस नंबर वाले क्वेश्चन में आपको दो मिलेगा, एक आपको सही सही करना होगा, जो आपको अच्छे से आता है उसी को आपको करना है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर छब्बीस आपका आ जाता है कि कुल आगम, औसत आगम तथा सीमांत आगम से क्या अभिप्राय है, इसके संबंध को चित्र, रेखा चित्र से स्पष्ट कीजिए, ठीक है। तो यहाँ बात करते हैं ये आपके लिए दस अंक यहाँ निर्धारित, या आपसे कह सकता है सार्वजनिक वस्तुएं सरकार के द्वारा प्रदान की जानी चाहिए, व्याख्या कीजिए। यानी कि 26 नंबर में दो क्वेश्चन दिया, एक आपको करना है, जो आपको अच्छे से समझ में आता है उसी को आपको करिएगा, ठीक। इसके बाद दोस्तों आपके लास्ट क्वेश्चन आ जाता है, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है कि समष्टि अर्थशास्त्र की विषय वस्तु की विवेचना कीजिए, ये आपको दस अंक की में पूछा हुआ है। या अथवा करके दिया हुआ क्वेश्चन की वस्तु एवं सेवा कर जिसे हम जीएसटी कहते हैं से आप क्या समझते हैं, यह पुरानी कर व्यवस्था से किस प्रकार श्रेष्ठ है, आप समझाइए। इसके लिए दोस्तों दस अंक निर्धारित किया गया है। यानी कि दोस्तों बात करते हैं दीर्घ उत्तरी में आपको पच्चीस छब्बीस सत्ताईस में दो दो क्वेश्चन दिया रहेगा, उसमें से एक आपको करना पड़ेगा, इसके लिए दस अंक निर्धारित किया गया है। यानी कि आपको अच्छे से विस्तृत तैयार कर लेने, क्योंकि विस्तृत से आपको तीन क्वेश्चन तीन तीन शब्द में आपको लिखना होगा और ये आपके, आपके लिए ये आप कर देते हो तो तीस अंक यहाँ से आपको आसानी से मिल जाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों आई होप कि आपको ये मॉडल पेपर समझ में आ गया है। दोस्तों ये जारी किया गया मॉडल, मॉडल पेपर है, इसको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। इसमें बहुत, इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम 2021 में दिखने वाले हैं, ठीक है। तो दोस्तों अपने दोस्तों में जरूर शेयर करिएगा ताकि जितने भी आर्ट्स साइंस के स्टूडेंट हैं तो वो भी क्लास यहाँ पर आकर ज्वाइन कर सके, ताकि आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप लोग आ जाएंगे, अगर आर्ट्स साइंस वाले स्टूडेंट जितने भी ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आएंगे तो उन लोगों का भी क्लासेस जो है अलग से कराई जाएंगी, ठीक है। तो इसके लिए आपको करना यही पड़ेगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को इकट्ठा करें ताकि आर्ट्स साइंस वाले स्टूडेंट का भी प्रिपरेशन कराया जा सके। तो दोस्तों आई होप कि आपको ये मॉडल पेपर अच्छे से समझ में आ गया होगा, आपने स्क्रीनशॉट भी कर लिए होंगे और इसका pdf जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दे रहे हैं, वहां से आप लोग डाउनलोड करके भी इसे आप पढ़ सकते हैं। जो भी आपने क्वेश्चन बैंक खरीद रखा है उसमें सभी क्वेश्चन मौजूद है, आपको सिर्फ खोज कर आपको पढ़ना है, ठीक है। बाकी मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।